क्या आप जानते हैं, अगर आप सात मंगलवार लगातार कुछ उपाय कर लेंगे तो आपके जीवन के हर एक दुख और कष्ट हनुमान जी दूर कर देंगे, लेकिन सोचने वाली बात है आखिर वो कौन से उपाय हैं। कहा जाता है कि अपने सभी तरह के दुखों से छुट्टी पाने के लिए मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनके सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएँ और उस दीपक में काली उड़द की दाल के कुछ दाने डाले दें। इसको लेकर मान्यता है कि मंगलवार के दिन किया गया यह उपाय आपके सभी बिगड़े काम बना देगा। वहीं अगर आपने किसी से कर्जा लिया है और आप उससे मुक्ति पाना चाहते हैं तो मंगलवार के दिन एक नारियल लें और उसे अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमाकर हनुमान जी के मंदिर में रख आएं। इससे आपको कर्ज से छुटकारा पाने में मदद मिलेगा और आपके घर में धन की वृद्धि भी होगी। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति शनि के दोष से परेशान है तो उसे मंगलवार के दिन एक खास उपाय करना चाहिए। इस दिन काली उड़द, एक सिक्का और कोयला लेकर उसे एक पोटली में बांध दें। इसके बाद इस पोटली को अपने सिर के चारों ओर घुमाकर बहते पानी में बहा दें। वहीं अगर आपके जीवन में दुखों का पहाड़ टूट गया है जिसके बारे में आप किसी से बात भी नहीं कर सकते, ऐसे में उन दुखों से मुक्ति पाने के लिए और अपने मन को हल्का करने के लिए मंगलवार के दिन पीपल के ग्यारह पत्ते लें और उन्हें पानी से साफ कर लें। इसके बाद पत्ते पर चंदन और कुमकुम से श्री राम लिख लें। इसके बाद इन पत्तों को माला बनाकर हनुमान जी को पहना दें। बजरंग बली आपकी दिक्कत जरूर दूर करेंगे। इतना ही नहीं, अगर आप अपनी नौकरी को लेकर परेशान हैं और कार्यक्षेत्र में समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर मीठे पान का बीड़ा अर्पित करना चाहिए। इस उपाय को करने से आपको नौकरी के क्षेत्र में तरक्की हासिल होगी। इसके अलावा हनुमान जी के मंदिर में जाकर बजरंग बाण का पाठ करना भी लाभदायक होता है। कहते हैं कि बजरंग बाण का पाठ करने से सभी शत्रुओं का नाश होता है। ध्यान रखें कि 21 दिनों तक एक जगह बैठकर अगर अनुष्ठान पूर्वक ये कार्य किया जाए तो अधिक लाभकारी साबित होता है। वहीं दोस्तों, अच्छा वक्त आने से पहले भी मंगलवार को हमें संकेत मिलते हैं जो कोई और नहीं खुद पवन पुत्र देते हैं। पहला, इस दिन किसी बंदर का आपके घर आना। हर शास्त्र में वानर को बजरंगबली का ही रूप माना जाता है, इसलिए अगर मंगलवार के दिन आपके घर पर कोई भी बंदर आता है और वह किसी चीज़ को उठाकर खाता है तो उसे बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। मंगलवार के दिन घर पर बंदर आना ये संकेत देता है कि हनुमान जी उस घर के व्यक्तियों पर बहुत प्रसन्न है और वह हर मुसीबत में आपके साथ हैं। दूसरा, गाय का घर पर आना। अगर इस दिन घर पर लाल रंग के किसी गौ माता आती है तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि लाल रंग के गाय का मंगलवार के दिन घर के बाहर आना कर्ज संबंधी परेशानियों से छुटकारा मिलता है और घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। इसलिए इस दिन अगर गाय आपके द्वार तक आती है तो उन्हें कुछ ना कुछ खाने को दें और हो सके तो उनकी पूजा भी करें। तीसरा, घर में लाल रंग की चींटियों का दिखाई देना। दोस्तों, लाल रंग मंगल ग्रह का प्रतीक माना जाता है और चींटियों का संबंध महालक्ष्मी से है। इसलिए अगर मंगलवार के दिन आपको अपने घर में लाल रंग की चिड़िया दिखाई दे तो उन्हें चीनी यानी शक्कर या आटा भोजन के तौर पर डालें। इससे आपके पैसे से जुड़ी सभी परेशानियों का अंत होगा और आपकी जिंदगी में सुख समृद्धि आएगी। चौथा, कुत्ते के घर के द्वार पर आना। वहीं पुरातन काल से कुत्तों को व्यक्ति का मित्र और रक्षक माना गया है। अगर मंगलवार के दिन कोई भी लाल या भूरे रंग के कुत्ता को चौखट की ओर आते दिखे तो ये बड़ा ही शुभ संकेत माना जाता है। इससे आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है और शत्रुओं से रक्षा होती है।
इसलिए कहते हैं कि कोई कुत्ता आपके दरवाजे तक आए तो उसे खाने को ज़रूर देना चाहिए ताकि किसी भी तरह के शत्रुता संबंधी परेशानियां उससे मुक्ति मिल जाए। पांचवा, किसी संत या सन्यासी का घर के कई चौखट पर आना। इसके साथ ही मंगलवार के दिन किसी के घर या दरवाजे पर अगर कोई संत या सन्यासी आते हैं तो इसे बड़ा ही शुभ संकेत माना जाता है। शास्त्रों की माने तो सन्यासी हमेशा ब्रह्मचारी रहते हैं और बजरंगबली उनके हृदय में वास करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अगर इस दिन कोई भी सन्यासी, संत, साधु घर के द्वार तक आए तो उन्हें खाली हाथ ना जाने दे। उन साधु संतों को कुछ ना कुछ दान दक्षिणा देखकर ही विदा करें। इससे आपके परिवार में सुख, शांति व सौभाग्य के दरवाजे खुल जाएंगे और घर में शांति और खुशनुमा माहौल बना रहेगा, क्योंकि किसी भी सन्यासी का अनादर करना भोलेनाथ के अपमान करने के बराबर माना जाता है, जिससे मनुष्य को जीवन में दुर्भाग्य के सिवा कुछ नहीं मिलता है।